नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि motor का किलोवाट देख के उसका full load current कितना होगा, हम कैसे पता लगाएंगे। इसके लिए मैंने एक detail चार्ट बनाया है, तो आप सब प्रिपेयर हो जाइए आज का ये पूरा लेक्चर सुनने के लिए कि motor का किलोवाट को देख के हम उसका full load current कितना होगा कैसे पता लगाएंगे। तो आप लोग पेन एंड पेपर लेके तैयार हो जाइए, क्योंकि ये चार्ट को आपको नोट करना है। एक चार्ट मैंने प्रिपेयर किया है। अगर मान लीजिए motor का किलोवाट 5.5 है तो उसका full load current कितना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आप देख रहे हैं bolbulbul और मैं हूं Rupesh Kumar. Three phase induction motor का किलोवाट को देख के आप कैसे पता लगाते हैं उसका full load current कितना होगा। ये तो एक होता है कि motor का एक नेम प्लेट होता है, नेम प्लेट में किलोवाट लिखा होता है, फिर उसके हिसाब से उसका full load current भी लिखा होता है। Full load current को देख के हम उसका जो ओवरलोड सेटिंग रहता है, रिले सेटिंग रहता है, रिले सेटिंग को हम फिक्स करते हैं full load current को देख के। लेकिन अगर नेम प्लेट में मेंशन नहीं होगा या नेम प्लेट निकल गया होगा motor का, सिर्फ आपको पता है कि motor का किलोवाट आपको पता है, motor का किलोवाट ही आपको पता है, तो आप कैसे उसका full load current आप पता करेंगे। इसके लिए मैंने एक पूरा detail चार्ट प्रिपेयर किया है, हमारा टीम ने एक detail चार्ट प्रिपेयर किया है, तो वो चार्ट मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ। Motor का जो मैन्युफैक्चर है, जैसे कि सीमेंस हो गया, A B B, Crompton Greaves हो गया, एन जी एफ हो गया, तो इन सभी बड़े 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 मैन्युफैक्चर यूनिट का उनका जो motor का डाटा रहता है, वो डाटा को देख के हमने ये शीट को प्रिपेयर किया है किलोवाट के हिसाब से full load current. तो आप पेन एंड पेपर रेडी कीजिए और मैं जो आपको डाटा दिखाने वाला हूँ उसको आप तुरंत नोट कर दीजिए। तो दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो दोस्तों, ये हो गया एक पूरा डाटा शीट मैंने प्रिपेयर किया है किलोवाट के हिसाब से motor का full load current क्या होगा। ये वाला जो डाटा शीट मैंने प्रिपेयर किया है ये 0.25 किलोवाट से शुरू होके हाईएस्ट गया है 450 किलोवाट motor तक हमने डाटा शीट कलेक्ट किया है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं 0.25 किलोवाट का 0.7 एम्पियर उसका full load current है। फिर उसके बाद आएगा 0.37, 0.37 किलोवाट का 1.1 एम्पियर full load current है।
0.55 का 1.5 एम्पियर, 0.75 का 2 एम्पियर। आप लोग अपना पेन एंड पेपर में इसको नोट कर सकते हैं। 1.1 किलोवाट का 2 एम्पियर, 1.5 किलोवाट का 3.4 एम्पियर, 2.2 किलोवाट motor का 4.5 एम्पियर, 3 किलोवाट का 6.5 एम्पियर, 4 किलोवाट का 8 एम्पियर full load current रहेगा। जैसा कि ये सीट देख के आपको पता चल रहा है कि लगभग उसका किलोवाट के हिसाब से full load current डबल है, लगभग उसका दोगुना है फुल लोड एम्पियर। तो चलते हैं अगला सीट की तरफ। 5.5 किलोवाट का 11 एम्पियर, 1.5 किलोवाट का 14 एम्पियर, 11 किलोवाट का 21 एम्पियर, 15 किलोवाट motor का होगा 28 एम्पियर, 15 किलोवाट के बाद आएगा 18.5 किलोवाट 35 एम्पियर, फिर आएगा 22 किलोवाट 40 एम्पियर, उसके बाद आएगा 30 किलोवाट 55 एम्पियर, 37 किलोवाट 68 एम्पियर, और हमारा जो सीरियल नंबर 18 में लिखा हुआ है 45 kilowatt 80 ampere full load current. उसके बाद देखिए दोस्तों 50 किलोवाट 50 किलोवाट का motor का full load current आएगा 88 फुल लोड एम्पियर आएगा। 50 किलोवाट motor का आएगा 88 एम्पियर, उसका जो full load current आएगा। 55 किलोवाट का motor का आएगा 100 एम्पियर, 75 किलोवाट का आएगा 135 एम्पियर, 75 किलोवाट का आएगा 135 एम्पियर, 100 किलोवाट का आएगा 182 एम्पियर। उसके बाद 100 किलोवाट के बाद जो नेक्स्ट वाला motor आएगा आपको मिलेगा, अवेलेबल रहेगा मार्केट में, मैन्युफैक्चर जो प्रोडक्ट अवेलेबल रहेगा। 110 किलोवाट का आएगा 200 एम्पियर, 132 किलोवाट motor का आएगा 240 एम्पियर। तो दोस्तों आप इसे पूरा कंप्लीट नोट कर दीजिए, अपने नोट नोटबुक में इसको लिख लीजिए कि किलोवाट के हिसाब से motor का फुल लोड क्या है, आप इसको नोट कर दीजिए। नोट करने से आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा। मान लीजिए आपको कोई पूछ रहा है कि 60 किलोवाट motor का full load current क्या होगा, तो ये चार्ट देख के आप बोल सकते हैं कि 60 किलोवाट का motor मार्केट में अवेलेबल नहीं होता है।
राइट। अगर कोई आपको बोलेगा कि हंड्रेड थर्टी किलोवाट motor, तो आप उसे बोल सकते हैं कि भाई हंड्रेड थर्टी किलोवाट ऐसा motor मार्केट में अवेलेबल नहीं होता है, मार्केट में अवेलेबल होता है इसी हिसाब से अवेलेबल होता है। हंड्रेड के बाद आएगा हंड्रेड टेन किलोवाट, उसके बाद आएगा हंड्रेड थर्टी टू किलोवाट। तो hundred thirty two kilowatt motor का full load current होगा टू फोर्टी एम्पियर। उसके बाद आएगा वन सिक्सटी किलोवाट, वो वाला होगा three hundred ampere. Two hundred kilowatt का आएगा थ्री फिफ्टी एम्पियर और टू ट्वेंटी किलोवाट का आएगा थ्री हंड्रेड एट्टी फाइव एम्पियर। आपको उसका जो full load current सेट करना है रिले पे, आप उसको सेट करेंगे three eighty five ampere. Two twenty kilowatt के बाद आएगा टू हंड्रेड फिफ्टी किलोवाट। दोस्तों ये सभी motor से 415 वोल्ट का motor है, ठीक है। ये कोई एच टी motor नहीं है, सब एल टी motor से है। एच टी motor आएगा तो आपका जो full load current होगा वो बहुत कम रहेगा। अगर एच टी motor आप 250 kilowatt H T motor use कर रहे हैं और उस उसमें 6.6 के वी का पावर सप्लाई दे रहे हैं तो उसका फुल लोड एम्पियर कितना रहेगा? फुल लोड एम्पियर उसका थर्टी एम्पियर के आसपास रहेगा, thirty to thirty five ampere के आसपास रहेगा। तो ध्यान दीजिए, ये वाला जो चार्ट मैंने प्रिपेयर किया है only four fifteen volt induction motor के लिए, LT motor के लिए ये चार्ट है। तो आपको डिफरेंट साइज का LT motor भी आपको एक अंदाज़ा हो गया होगा कि LT मोटर्स मैक्सिमम कितने किलोवाट तक मार्केट में अवेलेबल है, उसका मैंने चार्ट प्रिपेयर करके यहाँ पे दिया है। 250 किलोवाट motor का full load current है 437 एम्पियर, 300 किलोवाट का आएगा 508 एम्पियर। उसके बाद जो motor आपको मिलेगा 315 किलोवाट, उसका full load current है 530। 335 किलोवाट का आएगा 565, 375 किलोवाट का आएगा 627 और लास्ट वाला जो motor है 450 किलोवाट का full load current आएगा 825। तो ये वाला जो चार्ट देखने के बाद एक अंदाज़ा हो गया होगा कि ये जो current current है, full load current किलोवाट के हिसाब से अगर हम चूज करते हैं तो मतलब हम जो सोच रहे हैं कि उसका दोगुना होगा, 300 किलोवाट होगा तो लगभग डबल उसका फुल full load current हो सकता है 300 किलोवाट का। अगर हमारे हिसाब से हम सोचेंगे कि 300 किलोवाट मतलब उसका full load current 600 ampere तक आएगा, तो ये गलत है। मैन्युफैक्चर ने मैन्युफैक्चर के हिसाब से हमको देखना है। motor जो मैन्युफैक्चरर हैं उनके हिसाब से हमको ये सब चूज करना है कि किलोवाट के हिसाब से हमको कितना full load current सेट करना है। तो ये जो डाटा शीट मैंने आपको प्रोवाइड किया है, मैंने प्रिपेयर किया है, वो प्योरली मैन्युफैक्चर बेस्ड है। कंपनी ने जो डाटा शीट निकाला है उसके हिसाब से ये मैंने वहाँ से वो डाटा कलेक्ट किया है। तो होप गाइज आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो मेरे साथ अंत तक रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखते रहिए bolbulbul। धन्यवाद।